नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JD computer में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, हम जब भी आते हैं एक न्यू जानकारी के साथ आते हैं, तो आज हम फिर हाजिर हुए एक और न्यू जानकारी के साथ, एक और न्यू लेटेस्ट अपडेट के साथ। उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि हम इसी तरीके से जो भी नया वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर जो जानकारी है, जानकारी आप देख सकते हैं जिला न्यायालय भर्ती के अंतर्गत दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट को मिलती है जिला न्यायालय भर्ती दो हज़ार उन्नीस, जिसमें मिलेंगे आप सभी कैंडिडेट के लिए पद। पद देख लीजिए, पद में आपको रहेगा Stenographar, जिसको हम कहते हैं senior personal assistant S P A, या फिर रहेगा जूनियर जुडिशियल पर्सनल असिस्टेंट दोस्तों जे जे ए के अंतर्गत दोस्तों आप सभी कैंडिडेट को मिलते हैं Stenographar के, या पी ए पर्सनल असिस्टेंट या senior personal assistant, data entry operator के पद मिलते हैं आप सभी कैंडिडेट के लिए। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन केवल और केवल आपके पास दस दो पास आउट हो, ग्रेजुएशन के साथ आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएशन, तो कर सकते हैं आप अप्लाई। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर एज लिमिट की, तो एज लिमिट रहेगी दोस्तों यहाँ पे अट्ठारह से सत्ताईस साल, ऑल इंडिया वैकेंसी है दोस्तों, सभी केंद्र के सभी राज्यों के कैंडिडेट कर सकते हैं यहाँ पर अप्लाई। अठारह से सत्ताईस साल एज रहेगी, बाकी एज में रिलैक्सेशन रहेगा सरकारी नियम अनुसार। एस सी एस टी के लिए रहेगा पाँच साल, ओ बी सी के लिए रहेगा यहाँ पर तीन साल का एज रिलैक्सेशन। तो दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट देख सकते हैं आप दस छः अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस इसकी लास्ट डेट है। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इसमें इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन, इसके बता बाद बताएंगे हम इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन, आप देख लीजिए। यहाँ पर Delhi district court D D C India Delhi के अंतर्गत दोस्तों आप सभी कैंडिडेट को वेरियस पोस्टें मिलती है, सभी कैंडिडेट के लिए मिलती हैं। यहाँ पर बहुत सारी पोस्टें, पोस्टों की बात करें, बात करने से पहले सबसे पहले देख लीजिए दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट देख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, सोलह सितंबर से फॉर्म भरना होंगे स्टार्ट, कल से फॉर्म भरना हो जाएंगे स्टार्ट। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी, लास्ट डेट है दोस्तों यहाँ पर छः अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, और छः अक्टूबर तक ही आप इसकी फॉर्म की फीस भर सकते हैं। एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड की डेट अभी नहीं आई है, जैसे ही आएगी हम आपके लिए ज़रूर सूचित करेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की दोस्तों यहाँ पर अभी कोई डिटेल नहीं आई है क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन कंप्लीट नहीं आया है, लेकिन फिर भी अभी फीस की डिटेल के लिए हम आपको जैसे ही कल कोई का फॉर्म भरा जाएगा, फॉर्म भरा जाएगा तो हम वीडियो बनाकर फॉर्म भरने का बता देंगे, साथ ही बता देंगे आपके लिए फ़ीस की डिटेल। संभवतः नहीं लगेगी, लेकिन लगेगी तो हम आपके लिए ज़रूर बताएंगे। बात करते हैं एज लिमिट की, तो एज लिमिट दोस्तों अठारह से सत्ताईस साल है, सरकारी नियम अनुसार रहेगा। एस सी एस टी के लिए यहाँ पर पाँच साल का एज रिलैक्सेशन, ओ बी सी के लिए रहेगा यहाँ पर तीन साल का एज रिलैक्सेशन। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं वहाँ पर भर्ती हैं दोस्तों, सभी कैंडिडेट के लिए सात सौ इकहत्तर पोस्टें मिलती हैं सभी कैंडिडेट के लिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर कैटेगरीज वाइज पोस्टों के लिए देख लीजिए।
सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर सीनियर पर्सनल असिस्टेंट, जिसको हम Stenographar के नाम से जानते हैं। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए दोस्तों जनरल कैंडिडेट को मिलती हैं सत्रह पोस्टें, ओ बी सी को मिलती हैं ग्यारह पोस्टें, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को मिलती हैं चार और यहाँ पर देख लीजिए एस सी कैटेगरी को छः पोस्टें, एस टी को मिलती है तीन, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें मिलती हैं इकतालीस पोस्टें सभी कैंडिडेट के लिए। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पर्सनल असिस्टेंट की। Personal assistant Stenographar की पोस्ट देख लीजिए दो सौ सत्ताईस पोस्ट मिलती हैं जनरल कैंडिडेट के लिए, एक सौ उनचास पोस्ट मिलती हैं ओ बी सी कैंडिडेट के लिए और साथ ही ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को मिलती हैं पचपन पोस्टें, तिरासी तिरासी पोस्टें मिलती हैं एस सी के लिए, एस टी को मिलती हैं इकतालीस पोस्टें, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें हैं पाँच सौ पचपन। जुडिशियल देख लीजिए, judicial junior judicial assistant J J A के अंतर्गत दोस्तों देख लीजिए जनरल कैंडिडेट को मिलती है सिक्सटी टू बासठ पोस्टें मिलती हैं और साथ ही ओ बी सी को मिलती हैं सैंतालीस पोस्टें, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को मिलती हैं चौदह पोस्टें, एस सी को मिलती हैं ग्यारह पोस्टें और एस टी को मिलती हैं यहाँ पर सत्ताईस पोस्टें। नंबर ऑफ टोटल पोस्टें एक सौ इकसठ पोस्टें मिलती सभी कैंडिडेट के लिए दोस्तों। बाकी बात करते हैं दोस्तों Data Entry Operator की, तो Data Entry Operator में जनरल को नौ पोस्टें हैं, ओ बी सी को तीन है, एक ई डब्ल्यू एस को, एक एस सी के लिए, एस टी को यहाँ पर कोई भी पोस्ट नहीं है। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट है यहाँ पर फोर्टीन पोस्ट, चौदह पोस्टें मिलती है दोस्तों। Eligibility and other details will be shown, कल आपको मिल जाएगी इसकी कंप्लीट डिटेल। तो चलिए दोस्तों इसका जो ऑफिशियल नॉर्मल नोटिफिकेशन है वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, यहाँ पर आप देख सकते हैं Delhi district court vacancy notice दिया गया है। यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी गई है। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए अंतर्गत दिया है in office district and session जज हेडक्वार्टर दिल्ली के अंतर्गत पर्सनल असिस्टेंट की पोस्टें दी गई हैं। डिस्क्राइब करके मैंने आपको सारी की सारी पोस्टें बता दी हैं, उसमें आप देख सकते हैं। यहाँ पर वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर कर देख सकते हैं। पर्सनल असिस्टेंट में देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर भी आपके लिए पोस्टों का विवरण पूरा दिया गया है। Data Entry Operator के लिए दी गई हैं और सभी कैंडिडेट के लिए कैटेगरीज वाइज भी पोस्ट अपडेटेड कर कर दी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप वैकेंसी से संबंधित बाकी अदर जानकारी से संबंधित पूरी जानकारी आपको यहाँ पर अपडेटेड मिल जाएगी। इसमें देख लीजिए जो भी आपको फिजिकल हैंडीकैप से संबंधित है वो फिजिकल हैंडीकैप से भी पोस्ट से संबंधित ये जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी। फॉर्म भरने की स्टार्टिंग डेट देख लीजिए सोलह सितंबर से रहेगा, यहाँ पर लास्ट डेट रहेगी इसकी छः अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। एस सी एस टी के लिए पाँच साल और ओ बी सी के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। बाकी जो कैंडिडेट फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, उनके लिए दिया जाएगा एज में रिलैक्सेशन दस साल का। बाकी पूरी जानकारी दोस्तों यहाँ पर अपडेटेड है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जय हिंद दोस्तों।